पिछले कई हफ्तों से हम लोग संपुष्ट परिवार के बारे में चर्चा कर रहे हैं। संपुष्ट का मतलब है जो पुष्ट है। परिवार के मामले में लोगों के मन में बड़ी गलत फहमियां हैं। गलत फहमियां इसलिए है कि बचपन से हम लोग जो नानी माँ या दादी माँ की कहानियां सुनते आ रहे हैं, ये कहानियां जीवन के यथार्थ को हमारे सामने नहीं रखती हैं। बस इन कहानियों में होता है, एक राजकुमार ने एक सुंदर राजकुमारी को देखा और उस राजकुमारी ने जो कहा या राजकुमारी के बाप ने जो कहा वो करके दिखाया और शादी हो गई। उसके बाद खुशी खुशी जिंदगी भर रहे। वैवाहिक जीवन ऐसा नहीं होता है। वैवाहिक जीवन इसकी तुलना में काफी जटिल होता है और वैवाहिक जीवन में सैकड़ों अन्य बातें जुड़ी हुई हैं। लेकिन नानी माँ दादी माँ की कहानी कथा कहानियों में बस राजकुमार ने राजकुमारी को देखा, शादी की, जिंदगी भर सुखी रखे रहे। इनको सुन सुनकर हम ये भूल गए हैं कि विवाह अपने आप में एक लंबी और एक जटिल प्रक्रिया है, जिसके लिए ना केवल विवाह से पहले हमें अपने आप को तैयार करना चाहिए, बल्कि विवाह के बाद प्रतिदिन प्रत्येक क्षण हमें इस प्रक्रिया के लिए अपने आप को तैयार रखना चाहिए। इसलिए मैंने इस सीरीज का नाम संपुष्ट पारिवारिक जीवन रखा है, मतलब जो एकदम से पुष्ट हो। आगे बढ़ने से पहले मैं याद दिलाना चाहता हूं, भाई रंजीत इस समय ट्रेन में है और मुझे, मैं चूंकि ये कंप्यूटर से ब्रॉडकास्ट कर रहा हूं, तो मुझे अपने कम, जो कंट्रोल पैनल है उस पर बाकायदा दिख रहा है कि बीच-बीच में ट्रेन यात्रा में उनका सिग्नल जो है जुड़ रहा है, कट रहा है, जुड़ रहा है, कट रहा है। हम उनको प्रार्थना में याद रखेंगे। एक तो उनकी यात्रा के लिए, वो भी इस अति भयानक ठंड में। दूसरी बात, चंबल इलाके से ये जो हिंदी प्रोग्राम होता है जो कई सालों से चल रहा है, वो भी सुबह शाम, इसके सूत्राधार भाई रंजीत हैं। भाई रंजीत को और उनकी सेवा को इसलिए याद करना जरूरी है। संपुष्ट पारिवारिक जीवन में पिछले हफ्ते मैंने आपको ये बताया था, लापरवाह पिता बर्बाद पुत्र, ये टाइटल जो मैंने यूज किया इसके पीछे एक कारण है।
पारिवारिक जीवन को दादी माँ की कहानियों तक सीमित करने के कारण वैवाहिक जीवन में जिस व्यक्ति को सबसे अधिक ज़िम्मेदारी अपने कंधों पर उठानी चाहिए, वे व्यक्ति पूरी तरह से लापरवाह हो गए हैं। आज स्थिति यह है कि परिवारों में बच्चे को पैदा कर दिया, उसके बाद पिता लोग मुड़ के नहीं देखते हैं। बच्चे की क्या हालत है, वो बोलने लगा है क्या, बोलने लगा है तो उसको क्या सिखाना है, उसको कैसे बातचीत करना है ये सिखाना है। सैकड़ों बातें हैं। जैसा मैंने पिछले हफ़्ते बताया था, आज परिवारों में बच्चों की वही हालत हो रही है जो कुत्ते, बिल्ली और सुअरों के घरों में होता है। वे लोग जब उनका समय आता है तो बड़े उत्साह से बच्चे पैदा कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद पिता की ज़िम्मेदारी जैसी कोई चीज़ इन जानवरों में नहीं होती है। हम मनुष्य भी धीरे धीरे उसी दिशा में बढ़ रहे हैं। बच्चे को पालने की सारी ज़िम्मेदारी माँ के ऊपर डाल दिया जाता है। पिता लापरवाही से बस अपना काम देखता रहता है। उसको कुछ नहीं मालूम कि बेटे का क्या हो रहा है, बेटी का क्या हो रहा है। चूँकि हम जो भी परिवार के बारे में सोचते हैं वो बस कथा कहानियों से और अब तो पिक्चरों से और तमाम तरह के जो सीरीज़ आते हैं, टीवी पर जो सीरीज़ आते हैं उसमें से, इनमें से कोई भी कथा कहानी, पिक्चर या सीरीज़ जीवन के यथार्थ को प्रस्तुत नहीं करता है। जीवन में कठिन परिस्थितियाँ जो आती हैं उन परिस्थितियों को ये लोग ले लेते हैं, लेकिन उस परिस्थिति को लेकर वे लोग जो कथा कहानियाँ उसके चारों तरफ़ बुन देते हैं, इनका यथार्थ जीवन से कोई संबंध नहीं है। एक छोटा सा यदि उदाहरण दिया जाए, आपका बेटा 18 साल का हो जाता है या 20 का हो जाता है, आप उम्मीद करते हैं कि जब समय आएगा तब वो उद्धार प्राप्त कर लेगा। आप में इतनी हिम्मत नहीं है कि आप उसको प्रभु यीशु का शुभ संदेश सुना सकें, इसलिए ये कार्य जो है प्रचारक को कॉन्ट्रैक्ट पे दे दिया है। जैसे आजकल तो हर चीज कॉन्ट्रैक्ट पे देने का चलन हो गया है, और आप ये उम्मीद करते हैं कि समय आने पे वो बपतिस्मा ले लेगा। 18 साल की उम्र में वो एक दिन स्कूल से घर आके कहता है या कॉलेज से फर्स्ट ईयर से घर आके कहता है कि पापा मैंने विश्वास त्याग कर दिया है। ज्यादातर पिताओं की हालत यह होती है कि जब बेटा आके 18 साल की उम्र में कहता है कि मैंने विश्वास त्याग कर दिया है, तो पिता बुरी तरह से उखड़ जाता है। फिर काहे को मैंने इतने साल तुझे पाला। याद रखें, जानवर भी तो अपने बच्चे पालते हैं, मनुष्यों के समान नहीं, लेकिन बहुत सारे जानवर बच्चे पालते हैं, खासकर जो माएँ हैं बच्चों को दूध देकर पालती हैं। लेकिन यदि 18 साल की उम्र में आकर आपका बेटा आपसे कहता है कि पापा मैंने विश्वास त्याग कर दिया है, या 21 साल की उम्र में वो आके यदि आपसे कहता है पापा मम्मी मेरे साथ एक गैर मसीही लड़की पढ़ती है, मैंने डिसाइड कर लिया है कि उसके साथ शादी करूँगा। उसका बाप कौन है? समाज में सबसे ज्यादा अपराधी, पुलिस जिसके पीछे हाथ धो के पड़ी है, मैं उसकी लड़की से शादी करना चाहता हूँ। तब डांटने, फटकारने, चिल्लाने से कुछ नहीं होगा। जिन परिवारों में ऐसा होता है उनमें से ज्यादातर परिवारों में बच्चे के पैदा होने के बाद बाप ने कभी मुड़कर नहीं देखा था। जब मुड़ के नहीं देखा था तो 18, 20 या 21 साल की उम्र में आपका यदि मूड उखड़ जाता है कि काहे को मुझे, मैंने तुझे पाला था, तो आपसे मेरा एक प्रश्न है, और यदि आपका बेटा जिस नालायक बेटे के रूप में आपने उसे पाला है, लायक था जब वो पैदा हुआ था तब लायक था, नालायक आपने किया है अपनी लापरवाही के कारण। जब वो बेटा मुड़कर आपसे पूछता है, पापा 21 साल तक तो मेरे बारे में आपको कोई फिक्र नहीं थी, स्कूल में एडमिशन मम्मी ने करवाया, कॉलेज में एडमिशन मम्मी ने करवाया, जब मैं आपसे कोई भी बात पूछता था तब आपको अपने यार दोस्तों से बात करने के अलावा फुर्सत नहीं मिलती थी। जब मैं होमवर्क में मदद के लिए कहता था तब आपको टीवी पर क्रिकेट देखने से फुर्सत नहीं थी। अब 21 साल के बाद आपको अचानक याद आ रही है कि मैं आपका प्यारा बेटा हूँ। कहाँ था पिछले 21 साल आपका प्यार? कहाँ था पिछले 21 साल आपका स्नेह? इस कारण आज जितने पिता लोग ये संदेश सुन रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ माओं को भी मैं याद दिलाना चाहता हूँ।
इस बात को याद रखें कि पेड़ को जब वो बड़ा हो जाता है तब आप उखाड़ नहीं सकते। मैं जिस मकान में रहता हूँ, मकान के चारों तरफ थोड़ी सी जमीन है, कई प्रकार के पेड़ लगे हुए हैं। यदि बीच-बीच में हम ध्यान ना दें तो चिड़िएं जो बीज डाल देती हैं, उसके कारण जो पौधे उगाते हैं, कुछ समय के बाद आप उनको उखाड़ नहीं सकते। पिछले ही दिनों हमने कटहल का एक पेड़ उखाड़ दिया था। उसके पीछे विशेष एक योजना थी, लेकिन कटहल का पेड़ उखाड़ने में जो है ऐस, ऐसी हालत खराब हुई, ऐसी हालत खराब हुई कि कुछ पूछ पूछिए नहीं। छोटा सा पेड़ था, लेकिन कटहल का पेड़ जो है सीधे जमीन में गहराई में जड़ भेजता है। तो यदि आपको लगता है कि बच्चा जो है उसको समाज पाले, आप पैदा करें समाज पाले, और 20-21 साल की उम्र में जब वो समाज की इच्छा के अनुसार चॉइस करे तब आप उसको डांटेंगे तो बच्चा सही हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। इसीलिए मैंने पिछले हफ्ते और इस हफ्ते यही विषय लिया है, पिता लापरवाह बच्चा बर्बाद। पिछले दिनों एक प्रसिद्ध प्रचारक ने मुझसे संपर्क किया। डायरेक्टली संपर्क में तो उनकी नानी मर रही थी, तो उन्होंने मेरे जो सहकर्मी डॉक्टर सनीश है उनके थ्रू संपर्क किया। समस्या क्या थी? वो सर क्या है, मेरा बेटा 24 साल का हो गया है, आत्मिक जीवन में पूरी तरह से बर्बाद हो गया है और आत्मिक विषयों से उसका कोई लेन देन नहीं है, आप जरा उसको फिक्स कर सकते हैं क्या? 24 साल की उम्र के एक लड़के को जिसका जीवन बर्बाद हो गया है, वो फिक्स करना आपकी साइकिल या आपके मोटरसाइकिल के टायर में पंक्चर हो गया है, उस पंक्चर को फिक्स करने के समान नहीं है। साइकिल का टायर या मोटरसाइकिल का टायर ये जीवित वस्तुएँ नहीं हैं और ये अपने आप में जटिल वस्तुएँ नहीं हैं। आपका बच्चा या आपकी बच्ची एक जीवित व्यक्ति है जिसका जीवन अपने आप में बहुत जटिल है, और इसलिए आप मुझसे 24 साल के लौंडे को फिक्स करने के लिए बोल रहे हैं, तो मेरा प्रश्न यह है, 24 साल तुमने उसको बर्बाद किया, लापरवाही के कारण बर्बाद किया, अब तुम चाहते हो कि मैं जादू का डंडा घुमा के उसको सुधार दूं, संभव नहीं है। अच्छा, इस भाई का आ, एक और अनुरोध था कि आप ऐसा कीजिए, बेटे से जरा बात करें, लेकिन उसको ये ना बताएँ कि मैंने कहा है, मैंने बताया है कि उसका आत्मिक जीवन बर्बाद हो रहा है। तो मैंने कहा कि अच्छा, ये बहुत अच्छी बात है, तुमने 24 साल अपने लौंडे को बर्बाद किया, उसके बाद तुम चाहते हो कि मैं 24 मिनट उससे बात करूँ और उसको ये ना बताऊँ कि बेटा तेरे पापा ने तेरा जीवन बर्बाद कर दिया है। मान लीजिए पापा के बारे में बोलता भी नहीं हूं तो कम से कम तेरे पापा ने बुला के मुझे बताया है कि तेरा आत्मिक जीवन गड़बड़ हो गया। पापा को छोड़िए, डायरेक्टली बुला के यदि मैं उससे कहूं कि बेटा तुम्हारा आत्मिक जीवन कैसा है, ये उस भाई ने कहा कि ऐसी कोई बात ना करें, बस आप एक आध घंटे उससे बात कर लीजिए जिससे उसका जीवन फिक्स हो जाए। हमारे साथ परेशानी क्या है कि हम लोग क्विक फिक्स के जमाने में जी रहे हैं। कोई चीज मान लीजिए कोई आपका फ्लावर वेस टूट गया तो क्विक फिक्स जो है लगाया, फ्लावर वेस को जोड़ दिया, फिक्स हो गया। मानुषिक जीवन एक फ्लावर वेस नहीं है। एक गुलदस्ता टूट जाता है तो गुलदस्ता सिर्फ गुलदस्ता है, एक जीवित प्राणी नहीं है, एक जीवित व्यक्ति नहीं है। इस कारण आज जितने पिता प्रभु का वचन सुन रहे हैं उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूं कि हम में से अधिकतर लोगों ने अपने बच्चों को बर्बाद करने के लिए जो कुछ कर सकते हैं वो सब हमने कर लिया है। मन ही मन सोचते हैं कि कभी कुछ गड़बड़ हो जाएगा तो जो है किसी प्रचारक से बोल देंगे। प्रचारकों के पास कोई जादुई छड़ी नहीं है, बल्कि यदि आपको लगता है कि किसी प्रचारक से बात करवा दो तो संभावना इस बात की है कि आपका बच्चा बर्बाद हो गया था, प्रचारक के बाद से बात और हो जाए तो वो मर जाएगा। मैं इस तरह के कई केसेस जानता हूं जहां बच्चे आत्मिक जीवन में गलत दिशा में जा रहे थे या उनके जीवन में कोई परेशानी थी, जान के या अनजाने आई हुई परेशानी, और माँ बाप ने प्रचारक से बात करवा दी थी, इसके साथ बच्चा जो है उनके हाथ से पूरी तरह से निकल गया। कोई किसी भी प्रचारक के हाथ में कोई जादुई छड़ी नहीं है। बच्चों का पालन पोषण कोई जादुई छड़ी घुमा के नहीं किया जाता है। बच्चों का पालन पोषण एक लंबी प्रक्रिया है जो बच्चे के जन्म से पहले ही आरंभ हो जाता है।
एक माँ बाप जब ये निर्णय लेते हैं कि अब हमको परिवार में नए सदस्यों की जरूरत है, तो जब वो निर्णय लेते हैं उसी समय उनको और भी पचासों निर्णय लेने चाहिए। मैं ऐसे कई युवा दंपतियों को जानता हूं जिन लोगों ने एग्जैक्टली ऐसा ही किया। जब उन्होंने डिसाइड किया कि अब तो पारिवारिक रास्ते पर चलना जरूरी है, और जैसे ही उनको पता चला कि पत्नी गर्भवती है, तो पति पत्नी ने एक दूसरे के साथ बैठकर उस बच्चे के लिए जो अभी गर्भ में है उसके लिए गाना गाना शुरू किया। और ऐसे कई पिताओं को मैं जानता हूं जो जब से बच्चा गर्भ में आया तब से लेकर जब तक उस बच्चे का जन्म नहीं हुआ तब तक रेगुलरली पत्नी के पास बैठकर उसके पेट पर हाथ रखकर परमेश्वर के वचन के गीत गाते थे और प्रभु का वचन पढ़ते थे। हम एक ऐसे युग में जी रहे हैं जहां लोग इतने बेशरम हो गए हैं कि पत्नी गर्भवती हो जाती है तो मोबाइल से पेट का चित्र खींच के फेसबुक पे डाल देते हैं। ऐसे निर्लज्ज लोग हो गए हैं और इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों ने हमको बुरी तरह से निर्लज्ज कर दिया है। मुझे आज यदि वो पत्नी की पेट का चित्र डाल रहे हैं तो कल को ये भी हो सकता है कि उससे भी ज्यादा चित्र डाल दें। हम लोग धीरे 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 बेशरम और निर्लज्ज होते जा रहे हैं, जिसके कारण ऐसे चित्र जिनको प्राइवेट रहना चाहिए उनको पब्लिक कर रहे हैं। लेकिन जो अपनी पत, गर्भवती पत्नी के पेट का चित्र खींच के फेसबुक पे डाल रहा है, उस नालायक को ये बात नहीं मालूम हम दोनों का बच्चा है। और विज्ञान ने ये बहुत स्पष्ट बता दिया है कि जब बच्चा गर्भ में होता है तब से माँ बाप यदि गाना गाते हैं तो बच्चा उसको सुनता है, उसका आस्वादन करता है। प्रभु का वचन ये याद दिलाता है कि प्रभु ने जिन लोगों को बुलाया था उनमें से कई लोग गर्भ से ही पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो गए थे। और साइंटिफिकली ये देखा गया है कि यदि माँ बाप या सिर्फ पिता अपने माँ गर्भ अपनी वाइफ के पास बैठकर गाना गाता है तो जब बच्चा पैदा हो जाता है उसके बहुत जल्दी ही बाद में वो बच्चा उस गाने को सुन के एकदम से रिकॉग्नाइज कर लेता है। शब्दों को नहीं जानता लेकिन वो उसको पहचान लेता है।
तो अपने बेटे या बेटी की परवरिश, उसका समय उनके संसार में जन्म लेने से पहले ही आरंभ हो जाता है। लेकिन 21वीं शताब्दी में और 20वीं शताब्दी के आखिरी जो 30 साल थे 1970 से आगे, समाज में एक ऐसा युवा समूह पैदा हो गया है जो बस एक बात में विश्वास रखते हैं, आप पैदा करें, समाज पाले। एग्जैक्टली ही जानवरों की फिलॉसफी है। कुत्ते कुतिया जब बच्चे पैदा करते हैं तो जब पिल्ले दूध पीने का समय खत्म हो जाता है तो उसके बाद तो माँ नहीं पालती है। उस समाज में कहीं भी कोई रोटी का टुकड़ा फेंक देता है तो वो टुकड़ा खा के वो पिल्ला जो है वो जीता है। तो आप पैदा करें, समाज पालें, इस फिलॉसफी के साथ जो यहाँ पर जी रहे हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि बच्चे पैदा करने और समाज को दे देने में आपके बीच में और वो सड़क छाप कुत्ते के बीच में कितना फर्क है। आप कहेंगे शास्त्री अंकल ये तो बहुत कठिन शब्द, बिल्कुल कठिन शब्द है। इसके पीछे कारण है जीवन का यथार्थ जो मैं हर दिन देखता हूँ और मेरे पास आकर माँ-बाप और बच्चे जो रोते हैं उसको जब मैं देखता हूँ तो उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ। और मेरे मुँह में जो शब्द आ रहे हैं सारे शब्द सभी समाज के लिए उचित नहीं है, इसलिए मैं बहुत नियंत्रण में बोल रहा हूँ। लेकिन वाकई में आज मसीही परिवारों में हो यह रहा है कि आप पैदा कर रहे हैं, समाज पाल रहा है। नीति वचन चौथे अध्याय के पहले पद में हमने पढ़ा, हे मेरे पुत्रों पिता की शिक्षा सुनो। इस कारण 2023 इस नए साल के पहले दिन आज जितने पिता लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं उन सबसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूं। आपका बच्चा एक साल का, पांच साल का, दस का, बीस का हो गया है, उसकी पैदाइश के पहले से प्रतिदिन आपने अपने बच्चे के लिए गाना शुरू किया क्या, प्रार्थना शुरू किया क्या? और बच्चा जब पैदा हो गया तब हर दिन अपने उस नवजात शिशु को अपनी दोनों भुजाओं में उठाकर जब जब समय मिला, चौबीसों घंटे तो आपको नहीं मिल सकते, लेकिन जब जब समय मिला तब तब उसको अपनी भुजाओं में लेकर किसी जगह बैठकर या घर में चलते फिरते आपने प्रभु के वचन के गाने उस बच्चे को गाकर सुनाए क्या?
दुनिया भर का काम करने के लिए हम में से हर व्यक्ति के पास समय है, लेकिन प्रभु के वचन में जो लिखा हुआ है, मेरे पुत्रों प्रभु की शिक्षा सुनो, और ये पिता है जो ये बात बोल रहे हैं। आप कहेंगे कि लेकिन शास्त्री सर, आ, गाना गाना कैसे शिक्षा, उसकी तुलना आप शिक्षा से कैसे करते हैं? हमारे जितने मसीही गाने हैं, अच्छे गाने, उन सब में प्रभु के वचन की तमाम शिक्षाएँ हैं। ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूं। महिमा से तू जो भरा हुआ, ज्योति में सदा रहने वाला, ये क्या है? परमेश्वर के बारे में प्रभु का वचन जो बोलता है ये उसकी शिक्षा है। रब की होवे सन्ना हमेशा, परमेश्वर की स्तुति हो, ये क्या है? प्रभु के वचन की शिक्षा है। आदि और अंत तू ही है, अल्फा और ओमेगा तू ही है, ये क्या है? प्रभु के वचन की शिक्षा है। प्रभु महान विचारों कार्य तेरे, ये क्या है? प्रभु के वचन की शिक्षा है। तो जब आपका बेटा या आपकी बेटी बोलने की उम्र तक नहीं पहुंचा है, उस समय भी उस बेटे या बेटी के मन में प्रभु का वचन प्रवेश करवाने के लिए ये गाने एक माध्यम के रूप में काम करते हैं। हम में से ज्यादातर लोग इस बात को नजरअंदाज करते हैं। जा, जानते हैं क्यों? दुनिया भर के बेकार के कामों को करने के बाद हमको अपने बेटे या बेटी को पालने के लिए फुर्सत नहीं है। मेरे पुत्रों, पिता की शिक्षा सुनो। शिक्षा तभी तो सुनेगा जब बाप के पास इतना समय हो कि वो बेटे या बेटी को शिक्षा दे सके। आप कहेंगे कि शास्त्री अंकल ये तो बहुत कठिन काम है, किससे बोल रहे हो? मैंने भी दो बच्चे पाले हैं। ना केवल दो बच्चे पाले हैं, मैं एक जॉइंट परिवार में पैदा हुआ था। मुझसे छोटे चार भाई बहन हैं और बहुत छोटी उम्र से मैंने उनका टट्टी पेशाब धुलाया है। पुराने जमाने के जॉइंट परिवार में सबसे बड़ा भाई या सबसे बड़ी बहन माँ के लिए ये सब करते थे। इसलिए यदि आपको लगता है कि शास्त्री अंकल कुछ नहीं जानते, इन्होंने कुछ नहीं देखा, तो ये आप लोगों की गलतफहमी है। अपने खुद के परिवार को ही नहीं देखा, अपने भाई बहनों के परिवार को भी देखा है। और इसलिए यदि आप कहते हैं कि शास्त्री अंकल बच्चों को शिक्षा देने के लिए समय ही नहीं बचता है, तो मैं एक बात पूछना चाहता हूं। टीवी देखने के लिए टाइम मिल जाता है, अखबार पढ़ने के लिए टाइम मिल जाता है, दोस्तों के साथ फालतू गपशप करने के लिए समय मिल जाता है, लेकिन तुम्हारे स्वयं का जीवन जिसको तुमने जन्म दिया उसको शिक्षा देने के लिए तुम्हारे पास समय नहीं है तो तुम्हारे ऊपर लानत है। तुम में और तुम्हारी गली में जो गली छाप कुत्ता है उसमें क्या फर्क है? मैं फिर से कहना चाहता हूं, ये बड़े कड़े शब्द मालूम होंगे, लेकिन जरा गंभीरता से सोच लो कि तुम में और उसमें क्या फर्क है। कोई फर्क नहीं, दोनों ने बच्चे पैदा किए, दोनों ही व्यस्त हैं। एक सड़क छाप खाने के पीछे भाग रहा है, एक सड़क छाप बातचीत के पीछे भाग रहा है। और इसलिए जितने पिता लोग ये संदेश सुन रहे हैं, 2023 के पहले दिन मैं उनसे पूछना चाहता हूं या अनुरोध करना चाहता हूं, जरा अपने जीवन को पलट कर जांच कर देखें कि मैंने पिता होने की जिम्मेदारी को गंभीरता से लिया है क्या। इसके दो उत्तर हो सकते हैं। पहला ये, नहीं, मैंने जिंदगी भर लापरवाही की। यदि ऐसा है तो आज 2023 के पहले दिन प्रभु से माफी मांगिए कि हे प्रभु, आपके द्वारा दी गई जिम्मेदारी थी, मैंने इस मामले में लापरवाही की, मुझे माफ कीजिए, मेरी मदद कीजिए कि आइंदा मैं इस कार्य को सही रीति से कर सकूं। प्रभु आपकी मदद करेंगे। मसीही जीवन में ऐसा कभी नहीं होता कि बहुत देर हो गई। जब भी हमको अकल आ जाती है उस समय यदि हम प्रभु के पास चले जाएं तो प्रभु हमारी मदद करेंगे। इसलिए जितने पिता लोग परमेश्वर का वचन सुन रहे हैं उनसे मेरा अनुरोध है कि वे आज अपने स्वयं के जीवन को जांच कर परख कर अपने आप को समर्पित कर दें। आप कहेंगे कि आ, आ, जैसा मैंने कहा कि आपको इन चीजों का अनुभव नहीं है, ऐसा नहीं है, मुझे बहुत अनुभव उसके बारे में अभी बताता हूं। मेरी पैदाइश एक ऐसी पीढ़ी में हुई जहां बाप बच्चों के साथ समय नहीं बिताता था। मेरे पापा बयानवे साल के हैं, मेरे साथ हैं। जॉइंट परिवार था, संयुक्त परिवार था जिसमें मेरा जन्म हुआ। और इन भारतीय संयुक्त परिवारों में एक बार बस पत्नी को गर्भवती कर दिया, उसके बाद पिता की कोई जिम्मेदारी नहीं रह जाती थी। ये मैंने खुद देखा है।
कई परिवारों में तो बच्चे पिता के मुंह पर देखकर बात नहीं कर पाते हैं। मेरे खुद के परिवार में ऐसा था, मैं अपने फादर के चेहरे पे देख के बात नहीं कर पाता था। प्रभु के वचन का जो आदर्श हमको मिलता है, जो मॉडल मिलता है, वो ये नहीं है। प्रभु के वचन का मॉडल यह है, हे मेरे पुत्रों पिता की शिक्षा सुनो। मतलब पिता अपने बेटे को, बेटी को बैठा कर शिक्षा देता है। तो मैंने भी देखा है उन परिवार, उन वे पारिवारिक जीवन जहां पिता बस पत्नी को गर्भवती करने के अलावा फिर पिता की कोई जिम्मेदारी नहीं रह जाती है। ऐसा ही था आज से कुछ सालों पहले तक, ऐसा ही था जॉइंट परिवारों में, संयुक्त परिवारों में। लेकिन संयुक्त परिवारों में एक अच्छी बात क्या थी कि चाचा, ताऊ, मामा, मामी, बुआ, फूफा काफी सारे लोग होते थे, इसलिए वे लोग बच्चे को काफी टीचिंग और ट्रेनिंग दे देते थे। मेरी दादी माँ थी जिन्होंने मुझे हर तरह से प्रभु के वचन की ट्रेनिंग दी। तो मैंने खुद देखा है और मैं ये बताना चाहता हूं कि ये बहुत ही गैर जिम्मेदारी का काम है कि आप बच्चे पैदा करें और पालने के लिए दूसरों पे छोड़ दें। 2023 में यह निर्णय ले लीजिए कि जो हो गया हो गया, आज से मैं अपने बच्चों की जिम्मेदारी आप लूंगा और उनको प्रभु का वचन सिखाऊंगा। यहाँ ऐसे भी लोग हैं जिनकी अभी शादी नहीं हुई है, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूं, बेटा बेटी, हम बहुत ही गैर जिम्मेदारा जिम्मेदाराना समाज में रह रहे हैं। हर किसी को जीवन में सुख चाहिए, जिम्मेदारी नहीं चाहिए। कल को तुम शादी करोगे, ऐसे लापरवाह मां या बाप नहीं बनना, क्योंकि इसके लिए तुमको हिसाब देना पड़ेगा। इसलिए जिन लोगों ने अभी तक शादी नहीं की है, वे लोग अभी से प्रभु के वचन से इन बातों को समझने की कोशिश करें और बार-बार प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु, इस मामले में हमको जो भी आदर्श मिला है वो अपने आप में सही नहीं है, हमारी मदद कीजिए कि हम ये समझ सके कि आइंदा जब हमारी शादी हो जाएगी तब हम एक जिम्मेदार पिता या जिम्मेदार मां कैसे बन सकेंगे। ऐसे भी कई लोग हैं जो बहुत जल्दी ही माँ बाप बन जाएंगे।
ऐसे लोगों को मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि देर हो जाए इसके पहले ही इन सब बातों के बारे में सोचकर, समझकर जो कुछ करना है वो अभी से शुरू कर दें। याद रखें, देर हो जाए तो उसके बाद बड़ी दिक्कत हो जाती है। मकान बना दिया, मकान चटकने लगा, क्यों? नींव डालना भूल गए थे। तो अब ये सैकड़ों हजारों टन के मकान को ऊपर उठा के नींव डालेंगे क्या? ऐसा कभी नहीं होता है। याद रखें, एक माँ एक बाप, उनको जो कुछ समझना है सब प्रभु के वचन में है, लेकिन हम लोग इतनी लापरवाही करते हैं कि इन बातों की तरफ ध्यान नहीं देते। तो हे मेरे पुत्रों, पिता की शिक्षा सुनो। आज जो लोग सुन रहे हैं उसमें से जिनकी शादी नहीं हुई वे इस बात को गांठ बांध लें। जो लोग आने वाले दिनों में, जो लोग एक परिवार घर में एक नए सदस्य के स्वागत में आंखें बिछाए बैठे हैं, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूं, अभी से तैयारी शुरू करो। और जो लोग बच्चे ऑलरेडी पाल रहे हैं उनको मैं याद दिलाना चाहता हूं, सभी लोग आज एक निर्णय ले लें। निर्णय यह है, जब प्रभु का वचन कहता है बेटा मेरी शिक्षा सुनो, तो मैं अपने बच्चों को आप शिक्षा दूंगा, समाज पे नहीं छोड़ूंगा। मेरे बच्चे पिल्ले नहीं हैं जिनको समाज पे छोड़ा जाए। मेरे बच्चे परमेश्वर के स्वरूप में जन्म लिए हुए पुत्र और पुत्री हैं, जिन्होंने मेरे स्वरूप में भी जन्म लिया है। और इस कारण उस बेटे या बेटी को प्रभु के वचन की शिक्षा देना, उसको भलाई और बुराई की शिक्षा देना, ये मेरी जिम्मेदारी है। ये निर्णय ले लें और बाकायदा अभी से नोट कर लें कि बच्चों को क्या-क्या शिक्षा देनी है। आप कहेंगे कि शास्त्री अंकल आप तो कुछ ज्यादा ही बोल रहे हैं। यदि आपको लगता है कि आपके बच्चों को प्रभु के रास्ते पर चलाने के लिए मैं अनुरोध कर रहा हूं, ये कुछ ज्यादा हो रहा है, तो ये आपकी इच्छा है। भैया बच्चे आपके हैं, यदि आप बच्चों को बर्बाद करना चाहते हैं तो ये आपकी इच्छा है। लेकिन एक बात ना भूलें, यदि आप अपने लापरवाही के कारण अपने बच्चों को बर्बाद करते हैं तो परमेश्वर के वचन में जो लिखा है, धोखा मत खाओ। मनुष्य परमेश्वर का उपहास नहीं कर कर सकता। वो जो कुछ बोएगा वही काटेगा। तो जब प्रभु का वचन अब जो कहता है उसकी उपेक्षा करके और प्रभु के वचन से मैं आपको जो बातें याद दिला रहा हूँ उसकी उपेक्षा करके आप यदि लापरवाही से अपने बच्चों का पालन पोषण करते हैं, मेरा कुछ नहीं जाएगा, जाएगा आपका। और आपका डबल इसलिए जाएगा कि आपने प्रभु के वचन से आज सुन लिया है कि इस तरह की शिक्षा देना जरूरी है। इसलिए जो लोग माँ या बाप बनने जा रहे हैं या जो बन चुके हैं, वे लोग बाकायदा एक डायरी या नोटबुक लेकर प्रभु के वचन से जो कुछ अपने बच्चों को सिखाना है उसको नोट कर लें। तो यहाँ कुछ ज्यादा नहीं है, इसमें कोई मैं आपसे ज्यादा डिमांड नहीं कर रहा। प्रभु के बच, आपका बच्चा एक शब्द बोलने लगता है तब से उसको प्रभु का, प्रभु के वचन के पद याद दिलाइए। परमेश्वर प्रेम है, कितने पद हैं? आप कहेंगे कि अरे बच्चों को पद याद दिलाएं, परमेश्वर प्रेम है, तीन शब्द ही तो है। बच्चा जब बोलने लगता है तब से उसको प्रभु के वचन की ट्रेनिंग दीजिए। उन पदों की लिस्ट बना लीजिए जो आपके बच्चे को ट्रेन कर, जो आपके बच्चे को सिखानी है। और बच्चों की स्मरण शक्ति बहुत है, ये मैं याद दिला दूं। मैं अपने खुद का उदाहरण दे रहा, देना चाहता हूं। मेरे चर्च में बाइबल पदों को स्मरण करने पे बहुत जोर दिया जाता है। और मेरा बेटा जब नवी में पढ़ता था तब चर्च में हर साल बच्चे जो है एक दो टीचर्स के सामने बैठकर उनको जो पद याद है वो सुनाते हैं। मेरे बेटे ने एक बजे जो स्टार्ट किया, एक बजे से लेकर रात को छह तक जारी रखा और पद खत्म नहीं हुए। एक हजार के करीब पद उसने याद किए थे। याद रखें, बच्चों के दिमाग पे कोई स्ट्रेन नहीं पड़ता है, उनकी कैपेसिटी बहुत है। मेरे बेटे ने एक हजार से ज्यादा पद याद किए थे, बिटिया ने भी किया था। और मेरे चर्च में आज भी ऐसे बच्चे हैं जो एक हजार से ज्यादा पद नवीं क्लास में पहुंचने से पहले याद कर लेते हैं। लेकिन कौन से पद है जो बच्चों को सिखाना है? यह थोड़ी सिखाना है कि आदम से शेत पैदा हुआ, शेत से ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, नहीं। आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। यहोवा मेरा चरवाहा है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया। इन पदों की लिस्ट बना लीजिए। तो जब मैं कह रहा हूं कि डायरी लिखना शुरू करें तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है।
प्रभु के वचन से कौन-कौन सी कहानी अपने बच्चों को सुनानी है, इसको जरा नोट कर लीजिए। लास्ट मिनट पे कुछ नहीं होता है। तो इसलिए यदि आपका पुत्र और पुत्री प्रभु के वचन की शिक्षा सुने, यदि आप चाहते हैं कि वो सुने, तो आपके लिए जरूरी है कि आप तैयारी करें। मैंने अपने जीवन से कई उदाहरण दिए। जैसा मैंने आपको बताया, मैंने, मेरे दो बच्चे हैं। बचपन से मैं उनको बाइबल की कहानियां सुनाता था। वाइफ को भी मैंने बहुत प्रोत्साहित किया कि बाइबल की कहानियां सुनाएं। बच्चों की आदत यह हो गई थी कि उनको हर दिन कम से कम एक कहानी सुननी है। पहले पवित्र बाइबल से हम सुनाते थे, उसके बाद हम लोगों ने नैतिक कहानियां भी सुनानी शुरू की, और उसके बाद फिर उनके बुद्धि के विकास के लिए बौद्धिक विकास की कहानियां आरंभ की। आपको ताज्जुब होगा, मेरे बच्चे जब कॉलेज में आ गए तब तक मैं उनको कहानी सुनाता था। बस जिस दिन उनकी छुट्टी, दोपहर को एक साथ खाना, खाना खत्म नहीं हुआ कि बेटे या बेटी की फरमाइश, डैड एक कहानी। और मैं तो यहाँ एक जॉइंट फैमिली के समान रहता हूँ, बड़ी बहन छोटी बहन, छुट्टी के दिन सब लोग हमारे घर आ जाते थे कहानी सुनने के लिए। बस डैड एक कहानी, चाचा, चाचा जान एक कहानी, ताऊ जी एक कहानी। तो इसलिए मैं ये जो कह रहा हूं ये कोई सैद्धांतिक बात नहीं है, मैंने स्वयं किया है। ये बहुत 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 कॉस्टली बात है। आपको दूसरों के साथ फालतू बातचीत में, टेलीविजन, वो ये, इन सब चीजों से थोड़ा सा परहेज करना पड़ेगा, समय निकालना पड़ेगा, जिससे कि आप प्रभु के वचन को पढ़कर उसमें जो ऐतिहासिक कहानियां हैं उनको समझकर, थोड़ा सा सोचकर उस कहानी को एक जीवित तरीके से अपने बच्चों के सामने रखना है, यांत्रिक तरीके से नहीं। जीवित तरीके से मेरा मतलब है जब हम उस बाइबल कथा को सुनाते जाते हैं तो उसके अंदर जो शिक्षाएं छुपी हुई हैं उसको भी बताते हुए जाएं। आसान नहीं है, लेकिन यदि हम प्रभु के वचन के प्रति गंभीर हैं और यदि हम अपने जीवन के प्रति गंभीर हैं, यदि हम अपनी बुलाहट के प्रति गंभीर हैं और यदि हम अपने परिवार के प्रति समर्पित हैं, तो हमको यह सब करना होगा।
2023 के पहले दिन, पहले संडे, ये प्रबोधन मैं आप सबके साथ छोड़ना चाहता हूँ। मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, अपने आप का मूल्यांकन करें, गांठ बाँध लें कि मुझसे आज तक जो नहीं हो पाया था, आज से मैं करूँगा। प्रभु आपकी मदद करें। क्लोजिंग में मैं एक बात याद दिलाना चाहता हूँ, मैं इसके पहले भी आपको बता चुका हूँ, आपके स्मार्टफोन पर आसानी से पढ़े जाने के लिए हम लोग काफी सारे इलेक्ट्रॉनिक बुक नियमित रूप से रिलीज कर रहे हैं। चार सीरीज हैं जो हम नियम रिलीज कर रहे हैं। बाइबल परिचय माला, इसमें हम आपको बताएँगे उत्पत्ति क्या है, निर्गमन क्या है, लेवीय व्यवस्था क्या है। बाइबल इतिहास माला, इसमें बाइबल में जो चरित्र है, कहानियाँ हैं, उसको चित्र सहित हम दे रहे हैं। तीसरा है बाइबल उपदेश माला, जिसमें ये बता रहे हैं कि बाइबल के उपदेश क्या हैं। मसीही जीवन माला, जिसमें व्यावहारिक जीवन के बारे में, ये सब फ्री है। और प्रभु ने मदद की तो 2023 के अंत तक कम से कम 101 किताबें हो जाएँगी। कैसे प्राप्त करें, मुझे लिखें, मेरा नंबर नोट कर लें। मैंने इसके पहले भी कहा था कि मैं अपना नंबर आपको दिया करूँगा हर संदेश में। मेरा नंबर है triple nine five one nine eight six nine zero, triple nine five one nine eight six nine zero. यदि किसी कारण से आ, ये नंबर आप लिख नहीं पाए तो शास्त्री जगवीर से या भाई गब्बर सिंह हैं, उसके अलावा और भी कई सारे प्रचारक हैं यहाँ पे चंबल इलाके, उनमें से किसी से पूछ लीजिए, वो तुरंत आपको नंबर दे देंगे। ये जो है बहाना नहीं चलेगा कि हमको नहीं मालूम था कि किस तरह से अपने बच्चों को, हमने आपके लिए मटेरियल तैयार कर दिया है।